दिल्ली से आ रही है। JNU हिंसा पर घमासान अब भी जारी है और उसी को लेकर यह खबर, वीसी के खिलाफ JNU के जो छात्र और शिक्षक हैं अब उन्होंने मार्च निकाला। JNU कैंपस से mandi हाउस की ओर ये छात्र जा रहे हैं मार्च निकालते हुए और सीताराम येचुरी और प्रकाश करात भी इस प्रदर्शन में शामिल हुए हैं इन छात्रों के साथ। इसके अलावा शरद यादव और डी राज भी प्रदर्शन में शामिल हुए हैं। मुकेश मंडल हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मुकेश, क्या फिलहाल जानकारी है? विवाद नहीं थम रहा है और अब JNU हिंसा पर जो घमासान है वो तो हम देख रहे हैं लगातार चल रहा है।
देख सकते हैं जिस तरह से,
अब वीसी के खिलाफ भी JNU के जो छात्र और शिक्षक हैं वो मार्च निकालते दिख रहे हैं, क्या जानकारी?
जी बिल्कुल पूजा, देख सकते हैं आप जिस तरह से तस्वीरें आपको मैं दिखाना चाहूंगा दर्शकों को, देख सकते हैं यहाँ पे जो दिग्गज नेता है लेफ्ट के बात करें और तमाम जो संगठन के लोग हैं, चाहे छात्र विंग के लोग हैं, वो दिग्गज यहाँ पे पहुंच गए हैं और सब इस आप देख सकते हैं पीछे की तस्वीरें आप दिखाना चाहूंगा, जो तमाम जो दिग्गज नेता हैं वो इस प्रोटेस्ट में शामिल हुए हैं और स्टूडेंट्स की जो मांग है उसको लेकर ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं। हालांकि इस प्रोटेस्ट में JNU के जो छात्र हैं उसके अलावा अलग अलग संगठन के छात्र भी इकट्ठा हुए हैं और तमाम जो लोग हैं वो उनका समर्थन मिल रहा है, अलग अलग संगठन के लोग भी यहाँ पे है और यही वजह है कि आप देख सकते हैं जिस तरह से उग्र मतलब जो यहाँ पे प्रदर्शनकारी हैं जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जो वो देख सकते हैं mandi हाउस से ये इनका जो काफिला है वो जंतर मंतर की ओर जा रहा है। तो कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं जो छात्र के समर्थन में, JNU के छात्र के समर्थन में यहाँ पे लोग आए हैं। कुछ लोग भी हमारे साथ मौजूद हैं। मैडम, आप कहाँ से आए हैं?
JNU से।
JNU से। क्या मांगे आप?
सबसे पहला मांग तो यह है कि JNU वीसी को तुरंत रिजाइन करना चाहिए, क्योंकि वो एकदम गैर जिम्मेदाराना बिहेवियर कर रहे हैं और उनको वहां रहने का कोई हक नहीं है।
इसमें कौन कौन से दिग्गज लोग शामिल हो रहे हैं आपके साथ?
क्या ये सिटीजन्स मार्च है, तमाम जनता जो है दिल्ली में रहने वाले जो लोग हैं तो सभी लोग रहेंगे ना।
आज जो प्रोटेस्ट चल रहा है इसमें कौन
पॉलिटिकल चेहरे इंसान नहीं है क्या? अगर वो इंसान है तो वो भी रहेंगे।
तमाम संगठन को बुलाया गया था इसमें या खुद आए?
सभी लोग अपने आप से आए हैं, क्योंकि सभी लोग जनता के लिए खड़े हुए हैं, JNU के लिए, जामिया के लिए खड़े हुए हैं और तमाम लोग अपने आप से आए हैं सिटीजन्स मार्च में शामिल होने।
तो देख सकते हैं पूजा, जिस तरह से लोग यहाँ पे इकट्ठा है और लोगों का साफ कहना है कि ये जो प्रदर्शन है वो चलता रहेगा जब तक जो वीसी है JNU के उसको हटाया नहीं जाता है और जो छात्रों की जो मांग है वो नहीं मानी जाती, तब तक कहीं ना कहीं ये जो प्रोटेस्ट है वो रहने वाला है इन लोगों का। और अभी ये देख सकते हैं जिस तरह से यहाँ पे भीड़ है और छात्रों की, वो लगातार यहाँ पे येचुरी साहब देखिए, बिल्कुल बिल्कुल येचुरी साहब को देख सकते हैं पीछे हैं वो, अब देख सकते हैं वहाँ पे जो लोग हैं वो और दिग्गज पॉलिटिकल चेहरे भी यहाँ पे नजर आ रहे हैं। और अब मैं आपको कैमरामैन को कहूँगा कि पीछे की तस्वीरें भी एक बार दिखाएं, जो अलग अलग संगठन के लोग हैं पोस्टर बैनर लेकर संगठन में शामिल, ये प्रोटेस्ट में शामिल हुए हैं और लगातार प्रोटेस्ट कर रहे हैं। आप देखिए, देख सकते हैं आप जो लोग हैं यहाँ पे जो संगठन के लोग हैं, तमाम जो छात्र हैं वो यहाँ पे मौजूद हैं और सबकी मांग है जब तक वीसी को सस्पेंड नहीं किया जाता, जब तक छात्रों को इंसाफ नहीं मिलता, तब तक ये प्रोटेस्ट जारी रहने वाला है। मैं आपको पीछे की भी तस्वीरें दिखाना चाहूंगा, एक बार देख सकते हैं पीछे जो छात्र हैं वो उनका काफिला आप देख सकते हैं पीछे काफी लंबा, हजारों की तादाद में छात्र यहाँ पे मौजूद है और हजारों की तादाद में छात्र यहाँ पे पहुंचा। अलग अलग संगठन से देख सकते हैं यहाँ पे वीसी को हटाने की मांग कर रहे हैं ये छात्र JNU से हैं। और अच्छा, वीसी का आइए, मीडिया के सामने आइए, स्टूडेंट से मिलिए, तमाम तरह की चीज़ें हैं उसको लेकर भी ये छात्र जो संगठन के लोग हैं वो लोग आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये देख सकते हैं JNU के स्टूडेंट्स का प्रोटेस्ट देख सकते हैं, हाथों में डफली लेकर ये जो स्टूडेंट्स हैं वो प्रोटेस्ट में लगे हुए हैं और लगातार ये प्रोटेस्ट है वो चल रहा है। तो कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं जो दिल्ली की सड़कों की तस्वीरें इस समय है, हाथों में डफली लेकर जो छात्र हैं छात्राएं हैं JNU के, वो लोग यहाँ पे मौजूद हैं और लगातार जो प्रोटेस्ट है वो इनका जारी है। इनकी मांग है जब तक इनको इंसाफ नहीं मिलता है प्रोटेस्ट है वो चलने वाला है और जारी रहने वाला है। आप देख सकते हैं पीछे की भी तस्वीरें मैं दिखाना चाहूंगा आपको, कैमरामैन को कहूंगा पीछे की तस्वीरें दिखाए। देख सकते हैं अलग अलग जो संगठन के लोग हैं वो अलग अलग पोस्टर बैनर लेकर यहाँ पे आए हुए हैं। कहाँ आप कहाँ से आए हैं?
हम जामिया से आए हैं। उन लोगों के लिए JNU में जो जुल्म किया गया है, पुलिस अभी तक उन लोगों को क्यों गिरफ्तार नहीं कर रही है? फोटोज, वीडियो सब सामने आ रहे हैं, क्यों चुप बैठी हुई है पुलिस? ये होम मिनिस्टर क्या कर रहा है? बच्चों को मार डालेगी क्या? इंसाफ चाहिए हमें, हम इंसाफ मांगने के लिए आए हैं।
देख सकते हैं इंसाफ चाहिए, इंसाफ मांगने को लेकर ये सड़कों पे आए हैं और लगातार जो छात्र संघ के लोग हैं, छात्र हैं वो यहाँ पे मौजूद है, हाथों में डफली लेके देख सकते हैं आप तमाम जो है लोग वो प्रोटेस्ट में शामिल हुए हैं और देख सकते हैं इनकी मांग है। तमाम जो छात्र हैं JNU के समर्थन में यहाँ पे मौजूद है और लगातार कह रहे हैं कि जब तक इंसाफ नहीं मिलता है तब तक जो उनका प्रोटेस्ट है वो जारी रहने वाला है। मैं पोस्टर बैनर भी दिखाना चाहूँगा, देखिए आप देख सकते हैं जो पोस्टर बैनर है आप साफ तौर पर देख सकते हैं और एजुकेशन को लेकर इसमें मांग की गई है और लगातार जो छात्र हैं, जो संगठन के लोग हैं या लेफ्ट के नेता हैं वो यहाँ पे मौजूद हैं यहाँ पे इस प्रोटेस्ट में और लगातार छात्रों का जो प्रदर्शन है वो जारी है। हालांकि ये प्रदर्शन अभी कुछ देर और चलने वाला है क्योंकि ये तमाम जो छात्र हैं वो जा रहे हैं मंडी हाउस से और जंतर मंतर पे ये बैठेंगे, वहाँ पे प्रोटेस्ट करेंगे शांतिपूर्ण तरीके से। आप देख सकते हैं कहाँ से आए मैम, कहाँ से आए हुए हैं,
क्या हम लोग दिल्ली विश्वविद्यालय के स्टूडेंट्स हैं।
क्या मांगे आप लोग?
हम लोगों की आज डिमांड है कि आज जो स्टूडेंट्स पे हमला किया गया JNU में, हम लोग उसकी भर्त्सना करते हैं और हम लोगों को लगता है कि जो नकाबपोश पहुंचे है ना, उसमें वीसी की और पूरी पुलिस का जो गठजोड़ था उसके ऊपर कार्रवाई की जाए और तुरंत ABVP के जो गुंडे थे उनको पकड़ा जाए और JNU VC इस्तीफा दे इस शर्मनाक कांड के।
देख सकते हैं यहाँ पे टीचर्स भी मौजूद हैं। सर आप कहाँ से आए हैं?
हाँ जी, हम JNU से आए हैं, JNU alumni हैं, पहले वहाँ के स्टूडेंट थे।
आप कहाँ से आए हैं?
नहीं, JNU में जिस तरह से गुंडा राज चल रहा है, गुंडागर्दी चल रही है, जहाँ पे छात्र अपना मांग कर रहे हैं कि हमको बेसिक शिक्षा मिलनी चाहिए जो सरकार की जिम्मेदारी है, और वो उस पर वो संघर्ष कर रहे हैं, तो आप उन पर हिंसक कार्रवाई कर रहे हैं। तो ये हिंसक कार्रवाई आप कर रहे हैं, ये सरकार करवा रही है। वहाँ का जो वाइस चांसलर है, वो वाइस चांसलर और वहाँ की जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो करवा रहे हैं। तो आखिर इंसान कहाँ मतलब सुरक्षित है जब शिक्षा के इतने बड़े इसमें जो छात्र हैं, जो निहत्थे हैं, उनको हथियार बंद लाके लोग जाके कर रहे हैं, तो आखिर हमारी आज़ादी कहाँ है? कहीं नहीं, हम आज़ाद नहीं है। आज वो JNU है, कल हम।
बिल्कुल बिल्कुल देख सकते हैं ये तमाम जो लोग हैं हाथों में पोस्टर बैनर लेकर यहाँ पे मौजूद है। लगातार जो छात्र है, संगठन के लोग हैं, वो लोग यहाँ पे इकट्ठा है और सबकी मांग है कि जो JNU प्रशासन है उसको निष्कासित किया जाए, JNU का जो VC है उसको हटाया जाए। इसके अलावा जो इनका अधिकार है, शिक्षा की बात करें, तमाम चीज़ों की बात करें।
बिल्कुल मुकेश, तस्वीरें हम देख रहे हैं और स्टूडेंट्स का प्रोटेस्ट लग रहा है कि आगे तक जाने वाला है। आगे भी ये जो छात्र हैं ऐसे ही मार्च निकालते रहेंगे, क्योंकि अभी फिलहाल जो कोहराम मचा हुआ है JNU में वो लग रहा है कि थमेगा नहीं। फिलहाल के लिए शुक्रिया आपका, आप जुड़े हमारे साथ।